हाय एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो इस वीडियो में मैं आज आप लोगों को शेयर करने वाली हूँ एक बहुत ही सुंदर और ब्यूटीफुल सी acrylic painting. तो ये वाला जो ट्यूटोरियल है, आज वाला ट्यूटोरियल, ये बिल्कुल बिगनर्स के लिए है। तो अगर आप acrylic painting बिगनर हैं तो ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो सकता है, ये ट्यूटोरियल आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा। ठीक है, तो इसके अंदर मैं आपको कुछ टेक्निक्स भी बताऊंगी तो आपके लिए बहुत पेंटिंग ईजी हो जाएगी। ठीक है, इसके अलावा मैं आपको बताना चाहती हूँ कि Online Painting Classes में अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर नंबर दे रखा है, उस पर WhatsApp करके आप डिटेल्स ले सकते हैं। जो पेंटिंग के बैचेस बन रहे हैं वो बन रहे हैं लॉन्ग टर्म कोर्सेज के लिए, और बैचेस जो बन रहे हैं वो बन रहे हैं केवल फीमेल्स के लिए, केवल फीमेल कैटेगरी के लिए बैच अवेलेबल है। तो अगर आप फीमेल हैं, वर्किंग या नॉन वर्किंग कैसे भी चलेगा। और साथ में अगर आपकी एज 16 प्लस है, क्योंकि गर्ल्स को मैं ज़्यादा छोटा नहीं ले पाऊंगी इस बैच में, तो 16 प्लस एज होना आपकी ज़रूरी है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप WhatsApp करके मुझसे डिटेल्स ले सकते हैं अभी जो बैचेस बन रहे हैं उसके रिगार्डिंग। ठीक है, तो चलिए शुरू कर लेते हैं पेंटिंग को और सीख लेते हैं बहुत जल्दी जल्दी आसान तरीके के साथ। इस पेंटिंग का अगर आपको ड्राइंग चाहिए तो आपको मेरा इंस्टाग्राम पेज फॉलो करना होगा, उसका भी नीचे डिटेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर आपको मिलेगा। और उसके अंदर आपको एक स्टोरी सेक्शन मिलेगा जिसमें ड्राइंग करके सेक्शन है, वो उस सेक्शन के ऊपर जाकर आप जो है ड्राइंग कॉपी कर सकते हो। ठीक है, तो चलिए अब कितना आसान हो गया ना सीखना, तो चलिए जल्दी से सीख लेते हैं और बना लेते हैं इस इजी सी पेंटिंग को।
तो जल्दी से शुरू कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने कैनवस पैड लिया है पेडिलाइट का, और यहाँ पर नाइन बाई ट्वेल्व है साइज़ उसका। और यहाँ पे हम कैमल कलर ले लेते हैं आर्टिस्ट वाले, और छोटी वाली ट्यूब्स ही निकाल रही हूँ मैं क्योंकि यहाँ बिगनर के लिए कर रहे हैं ना ये पेंटिंग। कलर्स कौन कौन से लेंगे हम, येलो लेंगे, लेमन येलो, परमानेंट ऑरेंज और बर्न सियाना और साथ में ब्लैक। ठीक है, तो यहाँ पर निकाल लेते हैं हम हमारा शीट। कभी भी कैनवस पैड आप बाय करते हैं क्लॉथ बेस देखकर बाय करें, ऐसा मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ। और कैनवस पैड के रिगार्डिंग पूरा वीडियो अवेलेबल है, तो अगर आप देखना चाहते हैं कि कैनवस पैड्स क्या क्या साइज़ के अवेलेबल है मार्केट में, तो वो वीडियो आप देखिएगा, बहुत हेल्पफुल रहेगा। ठीक है, तो ये बिगनर साइज़ कैनवस पैड रहता है। यहाँ पर टेन बाई ट्वेल्व भी ले सकते हो आप, नाइन बाई ट्वेल्व भी ले सकते हो। ठीक है, तो पेडिलाइट कंपनी में नाइन बाई ट्वेल्व आता है, कैमल में टेन बाई ट्वेल्व आता है, तो कोई भी ले सकते हो। पैलेट में यहाँ पर मैं निकाल लेती हूँ शेड्स जो हमको शुरुआत में चाहिएंगे। तो यहाँ पे मैंने लिया है लेमन येलो और साथ में मैंने ले लिया है परमानेंट ऑरेंज, साथ में ले लेते हैं बर्न सियाना। तो ये कुछ शेड्स हम यहाँ पर निकाल लेते हैं। ब्रश यहाँ पर बड़ा नंबर ब्रश ले लेंगे और फ्लैट ब्रश हम यहाँ पर लेंगे। तो फ्लैट ब्रश जो हम यहाँ लेंगे उसका साइज हम यहाँ पर ट्वेल्व नंबर ले सकते हैं, टेन नंबर ले सकते हैं।
शुरुआत जब आप करेंगे तो थोड़ा वाटर ज़्यादा ले लेंगे और उसके बाद आप यहाँ पर येलो कलर से शुरुआत करेंगे। तो सबसे पहले मैं येलो कलर लगा लेती हूँ। आधे सरफेस में हमको येलो कलर लगा लेना है, तो यहाँ पर हमने लेमन येलो लिया है और आधे सरफेस में हम यहाँ पर परमानेंट ऑरेंज लगा लेंगे। तो नीचे की तरफ हम परमानेंट ऑरेंज लगा लेंगे और ऊपर की तरफ लेमन येलो रहेगा, तो आपको दोनों शेड्स को आपस में ब्लेंड कर देना है। तो यहाँ पर ब्लेंड कर देते हैं अच्छे से। तो जब आप यहाँ ब्लेंडिंग करते हो तो ब्रश के स्ट्रोक्स आप एकदम स्मूथ लेके जाना और एकदम हॉरिजॉन्टल यहाँ पर स्ट्रोक्स चलाओगे ब्रश के। तो जब आपका अच्छे से ड्राई हो जाता है बैकग्राउंड, उसके बाद आप यहाँ पर ले लोगे परमानेंट ऑरेंज और बर्न सियाना यहाँ पे मैंने मिक्स किया है और उसके, उससे सेम ब्रश हम यहाँ यूज़ करेंगे और उस ब्रश की हेल्प से हम क्लाउड्स बना लेंगे। यहाँ पर क्लाउड्स बनाने के लिए हम यहाँ पर डैबिंग कर देंगे। तो हल्का हल्का जब आप ब्रश को पुश करते हुए चलाओगे तो आपको ये वाला इफेक्ट मिल जाएगा। तो इस वाले इफेक्ट को लगा लेते हैं और यहाँ पर हम डार्क और लाइट कलर आपस में ब्लेंड करते हुए क्लाउड्स बना लेते हैं। तो पैलेट यहाँ पर हरदम फ्लैट सरफेस अच्छा रहता है, तो कोई भी आपके पास अगर फ्लैट सरफेस की पैलेट नहीं है आप प्लेट भी यूज़ कर सकते हो। नीचे की तरफ हल्का सा बर्न सियाना ले लेंगे और उसको हल्का सा नीचे डार्क इफेक्ट दे देंगे। ये सब स्टेप्स आप करोगे जब आपका बेस लेयर अच्छे से ड्राई होगा, उसके बाद आप ये वाला स्टेप करोगे। ठीक है, जब आपका ये स्टेप कंप्लीट हो जाएगा तो फिर आप इसको अच्छे से ड्राई होने के लिए छोड़ोगे। अभी यहाँ पर मैं आपको दिखा रही हूँ जो वो गीले में दिखा रही हूँ पेंटिंग, तो यहाँ पर देखिए गीले के अंदर इसका इफेक्ट कैसा है। तो इस तरह से इफेक्ट रहेगा इसका। आ, अगर आपके क्लाउड्स नहीं बैठते हैं ब्रश से तो आप इस तरह से फिंगर से डैबिंग भी कर सकते हो। फिंगर से हल्का हल्का पुश करोगे आप तो भी आपको क्लाउड्स के अंदर ब्लेंडिंग बहुत अच्छी हो जाएगी आपसे। ठीक है, तो दोनों तरीके आप अप्लाई करिएगा अपनी पेंटिंग में और फिर मुझे बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि आपके लिए कैसा रहा। ठीक है, यहाँ पर जब पूरा अच्छे से सरफेस ड्राई हो जाता है तब हम यहाँ पर ले लेते हैं एक सर्कल के लिए मुझे चाहिएगा, तो यहाँ पर मैंने masking टेप का जो बचा हुआ होता है ना उसको ले लिया है सर्कल के लिए। और यहाँ पर मैं ऐड करूँगी वाइट और लेमन येलो, ये दो शेड्स मैं यहाँ पर ऐड करूँगी। ठीक है, सर्कल बनाने का ये बहुत ही बेस्ट तरीका होता है। वैसे आप पेंसिल से ड्रॉ करोगे तो कई बार एजेस बाहर निकल जाते हैं, कलर बाहर निकल जाता है एजेस में से। ठीक है, लेकिन अगर आप इस तरह से करोगे तो आपका जो सर्कल है बहुत ही परफेक्ट आएगा और दोनों कलर्स आपको यहाँ पे लगा देने हैं। जब आप अच्छे से ड्राई होगा उसके बाद ही आपको अपना जो, जो भी आप यूज़ करते हो, बैंगल यूज़ करते हो या इस तरह का कुछ यूज़ करते हो सर्कल बनाने के लिए, वो तब आपको लिफ्ट करना है जब आपका अच्छे से ड्राई हो जाए, गीले में लिफ्ट नहीं करना है। ठीक है, तो बहुत अच्छे से ड्राई होना ज़रूरी है। उसके बाद हम कुछ क्लाउड्स ले लेंगे इसके ऊपर, सन के ऊपर भी। तो उसके लिए मैं यहाँ पर ऑरेंज कलर, जिस कलर के हमने क्लाउड्स लिए थे बर्न सियाना और ऑरेंज, उसी कलर से मैं आ, हल्का सा डैबिंग करते हुए अंदर की तरफ लेके आ जाऊंगी।
अब जब हमारा सरफेस बहुत अच्छे से ड्राई हो जाएगा, फिर हम यहाँ पर पेंसिल लेंगे और पेंसिल की हेल्प से यहाँ पर हम ड्राइंग ड्रॉ कर लेंगे। इसी ड्राइंग की मैंने आपको शुरू में बात करी थी कि अगर आपको ये वाला ड्राइंग चाहिए तो आप इंस्टाग्राम पे जाइएगा। इंस्टाग्राम का हैंडल नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर ऐड कर दूंगी मैं, तो वहाँ पर जाकर आप देखिएगा, आपको एक स्टोरी सेक्शन मिलेगा। उस स्टोरी सेक्शन में से आप ये वाला ड्राइंग ले सकते हैं। मैं इस वाले ड्राइंग का पिक वहाँ पर शेयर कर दूंगी स्टोरीज में, ठीक है। तो अच्छे से ड्राइंग जब आप ड्रॉ कर लोगे उसके बाद हम यहाँ पर ब्लैक कलर लेंगे और राउंड ब्रश लेंगे। राउंड ब्रश आप स्मॉल नंबर का यूज़ करना, नंबर फोर या नंबर टू आप यूज़ करोगे तो बहुत अच्छा रहेगा इस वाले साइज़ के, इस सरफेस के साइज़ के साथ। और सबसे पहले आप जो है आउटलाइन बना लेना, जो भी हमने यहाँ पर ड्राइंग लिया है तो इसके लिए सबसे पहले हम आउटलाइन क्रिएट कर लेते हैं और उसके बाद अंदर की तरफ हम फिलिंग कर देंगे। तो जब आप अंदर की तरफ फिलिंग करोगे तो स्ट्रोक्स का ध्यान रखिएगा। कई बार लगता है कि फर्स्ट लेयर में स्ट्रोक्स बहुत ज़्यादा विजिबल हो रहे हैं, तो ऐसे में आप फिर सेकेंड लेयर भी अप्लाई करोगे। अच्छा, यहाँ पर अगर आप कंफर्टेबल नहीं हो ब्रश के, ब्रश को यूज़ करने में, अगर कोई जैसे आपका age group small age group है और आप भी बनाना चाहते हो ये पेंटिंग, तो फिर आप यहाँ पर मार्कर यूज़ कर सकते हो। परमानेंट मार्कर बहुत अच्छा रहता है, जो ब्लैक कलर का परमानेंट मार्कर है वो हम यूज़ कर सकते हैं पेंटिंग के, के लिए ये वाले जो है स्ट्रोक्स। तो यहाँ पर जब आपके बहुत अच्छे अच्छे से स्ट्रोक्स आ जाएंगे तब आप यहाँ पर आ, फिर से ड्राई होने के लिए इसको रख, रख दोगे। जब बहुत अच्छे से ड्राई हो जाएगा आ, ये जो आपने यहाँ पर लाइनिंग वर्क किया है उसके बाद ही नेक्स्ट स्टेप यहाँ पर करोगे। लाइनिंग वर्क जो है मैं हाथ थोड़ा सा लिफ्ट करके कर रही हूँ, हाँ, हवा के अंदर रखना पड़ता है हमको हाथ, क्योंकि अगर हाथ सरफेस पे टच हो जाता है तो हमारा लाइनिंग वर्क खराब हो जाता है। अब यहाँ पर हम ट्री के स्ट्रोक्स दे देंगे। ट्री के स्ट्रोक्स के लिए आप कोई भी खराब सा ब्रश ले सकते हो, फ्लैट ब्रश बहुत अच्छा रहता है। फ्लैट ब्रश ले लो और बहुत थोड़ा सा खराब सा रहेगा आगे से ब्रिसल्स तो बहुत अच्छे से स्ट्रोक्स आएंगे। आपको कुछ नहीं करना है, आपको केवल 90 डिग्री पर अपने ब्रश को होल्ड करके डैबिंग करना है। तो यहाँ पर डैबिंग इफेक्ट से ये जो ट्री के लीव्स वाला इफेक्ट है ये बन जाता है, ठीक है। जब आपकी पेंटिंग अच्छे से ड्राई हो जाए तो इस पेंटिंग को हम Masking Tape निकाल लेते हैं। तो देखिए है ना कितनी आसान पेंटिंग और कितनी जल्दी से भी बन गई है ना। इस तरह की पेंटिंग्स आप बनाते हो ना और फिर उसको अपने लिविंग रूम में लगाते हो ना फ्रेम करके, तो बहुत अच्छी लगती हैं। तो यहाँ पर रेडी हो गई पेंटिंग। अब आप अगर अपना वर्क मुझे दिखाना चाहते हो तो इंस्टाग्राम पे मुझे टैग कर देना अपने वर्क के ऊपर, तो मैं आपका वर्क देख लूँगी इंस्टाग्राम के ऊपर। और कैसी लगी पेंटिंग, ठीक है, अगर पेंटिंग पसंद आई है तो लाइक कर दीजिएगा और इसी तरह की और ज़्यादा वीडियोस देखना चाहते हैं, ट्यूटोरियल्स देखना चाहते हैं तो Subscribe कर लीजिएगा।